बस एक हफ्ते का वक्त बचा है जब मोदी 3.0 का आम बजट देश के सामने होगा। पूरा देश इसके लिए टकटकी लगाए बैठा है। बजट में क्या होना चाहिए, विकसित भारत का प्रण कैसे पूरा हो, अलग-अलग क्षेत्रों के लिए क्या प्रावधान होंगे, इसे लेकर के हर कोई उत्सुक है। ऐसे में Bharat24 आपके लिए एक खास कार्यक्रम लेकर के आया है, Budget Adviser. हमारी इस खास पेशकश में हम अलग-अलग मुद्दों पर बातचीत कर रहे हैं ताकि सरकार तक एक्सपर्ट्स की सलाह पहुंचाई जा सके। आज हम बात करने वाले हैं बेरोजगारी पर, जिसे लेकर के खूब सियासी संग्राम मचता है। लेकिन क्या वाकई मोदी सरकार ने बेरोजगारी दूर करने के लिए प्रभावी कदम उठाए हैं या फिर नहीं, या प्रधानमंत्री मोदी की नीतियों से देश के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने में कैसे मदद मिली है, निवेश के क्षेत्र में क्रांतिकारी कदम क्या रोजगार के मौके बनाने में कामयाब रहे हैं, इन तमाम पहलुओं को छूने की कोशिश तो करेंगे ही, साथ ही हमारे एक्सपर्ट्स बताएंगे कि रोजगार बढ़ाने के लिए बजट में क्या-क्या प्रावधान होने चाहिए। 8 जुलाई को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रोजगार को लेकर के आंकड़े भी जारी किए, जिनके मुताबिक रोजगार के क्षेत्र में 2.5 गुना बढ़ोतरी हुई है। लेकिन क्या हमारे एक्सपर्ट्स इन आंकड़ों से इत्तेफाक रखते हैं और क्या स्टार्टअप इंडिया और मेक इन इंडिया जैसी स्कीम्स युवाओं को बेहतर भविष्य का रास्ता दिखा पा रही है? एक एक करके इन तमाम मुद्दों पर बातचीत होगी, एक एक मुद्दे पर बजट एडवाइजर से चर्चा भी होगी। तो आइए शुरू करते हैं हमारा खास कार्यक्रम Budget Adviser.
बेरोज़गारी की समस्या बहुत ही जटिल हो गई है, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को काम नहीं मिल रहा है, बहुत सारे जो नौजवान हैं और ख़ासकर जो शिक्षित नौजवान हैं उनके पास काम की कमी है। हम देख रहे हैं तरह तरह के इम्तहान हैं, उनमें लाखों लोग उसमें अप्लाई करते हैं काम के लिए, तीस हज़ार चालीस हज़ार नौकरियों के लिए बहुत सारे काम के लिए लोग आते हैं, इम्तहान लेते हैं। तो ये समस्या जो है इसमें चार तरह की समस्या है बेरोज़गारी की। एक तो वो है जो काम ढूंढ ही नहीं रहे हैं, उनकी समस्या बहुत ज़्यादा है। दूसरे वो हैं जो काम ढूंढ रहे हैं लेकिन काम नहीं मिल रहा है, जिसको अनएम्प्लॉयड बोलते हैं। तीसरा वो है जो कृषि में है, जो खेत पे जाते हैं लेकिन उत्पादन में उनका कोई काम नहीं होता है, इसलिए वो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड हैं। और चौथे वो हैं जो अंडर एम्प्लॉयड हैं, जिनको 40 घंटे का काम नहीं मिलता है। अगर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट का अगर आप देखें तो वहाँ पे बहुत सारे हैं जिसको सिर्फ 24 घंटे का काम मिलता है। और हमारी जो रोज़गार की जो परिभाषा है उसमें ये मान लिया जाता है कि अगर हफ्ते में एक घंटे का काम मिल गया तो आपके पास रोज़गार है। पर ये साफ बात है कि उनका रोज़गार पर्याप्त नहीं है। तो चार तरह की बेरोज़गारी है और ये कहाँ पे है? ये है हमारे कृषि के क्षेत्र में और ये हमारे असंगठित क्षेत्र में है। असंगठित क्षेत्र में चौरानवे प्रतिशत लोग काम करते हैं, कृषि में छियालीस प्रतिशत लोग काम करते हैं और वहाँ पे ही सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी है क्योंकि वहाँ पे भी मैकेनाइजेशन बहुत हो रहा है। हम देखते हैं कि आज ट्रैक्टर है, हार्वेस्टर कंबाइन है, थ्रेशर है, आलू खोदने की मशीन है, तो इसलिए वहाँ पे भी काम पैदा नहीं हो रहा। और फिर दूसरा माइक्रो सेक्टर है। माइक्रो सेक्टर में छः करोड़ यूनिट्स हैं, वहाँ पे जो एवरेज में जो रोज़गार है वो 1.7 का है। वहाँ पे जब बहुत कम काम हो रहा है क्योंकि जो उसमें गिरावट हो गई है, खासकर नोटबंदी के बाद, फिर जीएसटी के बाद, फिर उसके अगले साल एनबीएफसी क्राइसिस आया और चौथा फिर ये पैंडेमिक का क्राइसिस आया जब लॉकडाउन हुआ। तो हमारी अर्थव्यवस्था तब से रिकवर नहीं कर पाई है। तो ये जो समस्या है इसको सुलझाना है तो उसके लिए सरकार को कई चीज़ें करनी पड़ेंगी। कृषि में बेहतर आमदनी होगी तो वहाँ पे ज़्यादा रोज़गार पैदा होगा। अगर माइक्रो सेक्टर है वो बेहतरी पे होगा, वहाँ पे बढ़त होगी तो वहाँ पे जो रोज़गार बहुत पैदा होगा। क्योंकि जो एमएसएमई का जो रोज़गार है वो सत्तानवे दशमलव पाँच प्रतिशत माइक्रो सेक्टर में है और उसमें ग्यारह करोड़ के करीब जो रोज़गार है। अगर वहाँ पे एक से रोज़गार बढ़ जाए तो जब ग्यारह करोड़ जो काम और पैदा हो जाएगा। और यहाँ पे हमें ये दो चीज़ों में फ़र्क करना पड़ेगा। एक जॉब, जॉब तो एक तरह से फॉर्मल होता है और एक वर्क, काम पैदा। अभी जो बहुत सारा काम है वो लोग खुद पैदा कर रहे हैं क्योंकि वो एक व्यक्ति कोई कहीं जो रिक्शा चला रहा है या वो कोई खोमचा लगा रहा है या कोई सब्ज़ी बेच रहा है, तो वहाँ पे जो जो प्रोडक्टिविटी होती है वो कम होती है, उसमें आमदनी भी कम होती है। तो सरकार को अगर जो बेहतरी करनी है, ज़्यादा रोज़गार करना है तो माइक्रो सेक्टर पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा जो बजट है उसमें जो ग्यारह दशमलव एक लाख करोड़ का प्रावधान किया था कैपिटल एक्सपेंडिचर का, उसमें जो लेबर इंटेंसिव सेक्टर्स हैं उनको और बढ़ाना पड़ेगा और जो कैपिटल इंटेंसिव सेक्टर्स हैं उन पे जो प्रायोरिटी थोड़ी कम करनी पड़ेगी। आजकल जो हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है, जैसे बड़े-बड़े रेलवे फ्रेट कॉरिडोर हैं, हाईवेज़ हैं, उनमें भी बहुत ज़्यादा रोज़गार पैदा नहीं होता, वो बहुत ज़्यादा मैकेनाइज हो गए हैं। पहले एक सड़क बनती थी उसमें सैकड़ों लोग काम करते दिखते थे, आज जहाँ सड़क बनती है वहाँ पे दस लोग काम करते हैं, बड़े-बड़े जो बुलडोज़र्स, ट्रैक्टर्स और ये जो मशीनें होती हैं इनके ज़रिए से। तो हमें अगर जो रोज़गार पैदा करना है तो उसके लिए हमें रूरल डेवलपमेंट है और जो हमारा रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, तो शिक्षा और स्वास्थ्य है वहाँ पे बहुत रोज़गार पैदा हो सकता है और उससे जो हमारे वर्कर हैं उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी।
विकसित से विकसित देश, सबसे दुनिया का विकसित देश अमेरिका है।
वहाँ पर भी आज भी बेरोज़गारी के आंकड़े सुनने को मिलते हैं। पर एक अच्छी बात वहाँ पर यह है, वहाँ की बेरोज़गारी में और यहाँ की बेरोज़गारी में फ़र्क ये है कि वहाँ बेरोज़गारी के आंकड़े आपको रियल टाइम में मिलते हैं। मतलब मैं ऑलमोस्ट किसी भी समय अगर देखना चाहूँ कि आज अमेरिका में कितने लोग बेरोज़गार हैं, मैं उसको देख सकता हूँ। पर भारत में सबसे पहले इस समस्या को हिट करने के लिए पहले हमें समस्या का आकलन करना ज़रूरी है। यहाँ पर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, रिजर्व बैंक की रिपोर्ट कुछ और कहती है, कुछ निजी एजेंसीज हैं, सीएमआई है, ईपीएफओ ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें ऑर्गेनाइज सेक्टर आता है। अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस अपना अलग अलग अनुमान देती हैं और इस अनुमान को अक्सर कॉन्टेस्ट किया जाता है। आज अगर सरकार कहती है कि बेरोज़गारी की दर तीन दशमलव दो परसेंट रह गई है, तो शायद उसमें कुछ विपक्ष की द्वारा चलाई गई एजेंसी या कोई और एजेंसी कह सकती है कि साहब नहीं, ये तो आज भी सात आठ परसेंट है। तो मुझे लग रहा है बेरोज़गारी की समस्या को सॉल्व करने के लिए सबसे पहला कदम होगा कि उसका आकलन सही होना चाहिए। दूसरा, एजुकेशन सिस्टम जो हमारा है, एजुकेशन सिस्टम, हम लिटरेसी रेट की आज से कुछ साल पहले बात करते थे, आज हम लिटरेसी रेट की शायद हम उतनी बात नहीं करते हैं, क्योंकि ऐसा मान के चलते हैं कि ज़्यादातर गांव में भी अब बच्चे स्कूल जाते हैं। पर एजुकेशन सिस्टम में एक जो प्रिंसिपल प्रॉब्लम ये है कि हमारी एजुकेशन जॉब ओरिएंटेड नहीं है। मैं ये क्षमा मांग के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और यूनिवर्सिटी से बोलना चाहूँगा कि डिग्री को छापने की फैक्ट्रीज़ हैं। मैं किसी को किसी को ऊपर कटाक्ष नहीं कर रहा हूँ। आप 15-18 साल पढ़ाई करने के बाद एक बच्चे से पूछा जाता है कि अब आगे क्या करोगे। अमेरिका में आप जाएं या किसी अन्य विकसित देश में जाएं, जहाँ ग्रेजुएशन के बाद आपको सीधा जॉब मिलती है। यहाँ पर बीए एमए करने के बाद भी, बीए बीकॉम करने के बाद बच्चे से अमूमन ये पूछा जाता है कि आप आगे क्या करोगे। इसका मतलब उम्मीद की जाती है कि अभी वो 15-18 साल पढ़ाई करने के बाद आगे और भी कुछ पढ़ाई करे, तब कहीं उसको जाके नौकरी मिलेगी। अगर हम चाइना का ऑल्टरनेट बनना चाहते हैं, हम चाइना प्लस वन की पॉलिसी पर काम कर रहे हैं, हम चाइना की बजाय भारत में निवेश लाना चाहते हैं, तो हमें स्किल डेवलपमेंट पे बहुत मेहनत करनी होगी, क्योंकि जिस प्रकार का युवा ट्रेनिंग चाहता है और जिस प्रकार की ट्रेनिंग एम्प्लॉयर्स चाहते हैं, मुझे लग रहा है वो ट्रेनिंग जब तक नहीं होगी तब तक के लिए हमें हमें एम्प्लॉयमेंट ढूंढने में दिक्कत होगी, युवाओं को दिक्कत आएगी। तीसरा, मुझे लगता है मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर फोकस थोड़ा सा और बढ़ाना होगा। सबसे ज़्यादा अगर एम्प्लॉयमेंट कोई सेक्टर जनरेट कर सकता है तो वो मैन्युफैक्चरिंग है। भारत सरकार ने मेक इन इंडिया अभियान चलाया हुआ है। मेक इन इंडिया के अंतर्गत बहुत सारा काम भी हुआ है। एक शेर हम देखते हैं बड़ा सा, जिसमें मशीनी जिसके पुर्जे हैं, वो उसका एम्बलम भी बना हुआ है। पर मुझे लग रहा है इस शेर को और तेज़ भागने की ज़रूरत है, क्योंकि आज अगर आप स्टार्टअप्स इकोसिस्टम की बात करें तो स्टार्टअप्स में ज़्यादातर स्टार्टअप्स आपको टेक्नोलॉजी क्षेत्र से जुड़े मिलेंगे, या वो एग्रीगेटर्स मिलेंगे, या वो कोई सर्विस इंडस्ट्री से जुड़े मिलेंगे। वो लोग मैन्युफैक्चरिंग में स्टार्टअप नहीं जाना चाहते। और मैंने जब बहुत सारे स्टार्टअप से बात करी इस मामले में, उनका सबका एक कहना था कि जो वैल्यूएशन हमें टेक्नोलॉजी सेक्टर में मिल जाती है, वो वैल्यूएशन हमें मैन्युफैक्चरिंग में नहीं मिलती। तो मुझे लग रहा है भारत सरकार को ऐसे इंसेंटिव्स देने पड़ेंगे जो कि उन स्टार्टअप से मैच करें जो कि कुछ ही समय में 100, 200, 500, हज़ार करोड़ की वैल्यूएशन एकदम पा लेते हैं, जबकि मैन्युफैक्चरिंग वाला स्ट्रगल करता रहता है।
अगर हम भारत, जो दुनिया का सबसे बड़ा 144 करोड़ लोगों का आज ये देश है, और आज भी हमारा आयात बहुत सारी चीज़ों में बढ़ रहा है, दूसरी तरफ हमारी इंडस्ट्रीज़ का कैपेसिटी यूटिलाइजेशन कम है, ये बहुत कुछ बताता है कि कुछ ना कुछ तो गलत हो रहा है। नहीं तो इतने बड़े देश में जहाँ पे हम मैन पावर की बात करते हैं, डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करते हैं, उस समय जब हम ये कहते हैं कि हमारे यहाँ कंपनियाँ बंद पड़ी हैं या कैपेसिटी यूटिलाइजेशन नहीं हो रही है और जो कंज्यूमर्स हैं वो इम्पोर्टेड चाइनीज़ माल खा रहे हैं या इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि जो बाज़ार को चाहिए वो हम नहीं बना रहे और जो हमारे कंज्यूमर चाहते हैं वो आयात हो रहा है। जब हम अपने बाज़ार को ही नहीं समझ पाए, उसकी ज़रूरतों को ही नहीं समझ पाए, तो हमारी इंडस्ट्रीज़ की कैपेसिटी यूटिलाइजेशन नहीं होगी। और जब हम अपने देश को नहीं खिला पा रहे तो हम दुनिया के लिए हम कहते हैं हम वर्ल्ड मार्केट में एंटर करेंगे, हम सब कुछ करेंगे, कैसे पॉसिबल है? इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं हमारी प्लानिंग में फंडामेंटल फ्लॉज हैं। मैं आपको दो तीन उदाहरण देता हूँ। भारत सरकार ने अनाउंस किया कि हम ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी लेके आ रहे हैं और पूरे देश में ग्रीन हाइड्रोजन पे काम होगा। अब मुझे बताइए कितने इंस्टीट्यूट हैं जो ग्रीन हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं? क्या आपके यहाँ पे कोई ऐसे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जो ग्रीन हाइड्रोजन से रिलेटेड काम कर रहे हैं? आपको उसके लिए इलेक्ट्रोलाइज़र चाहिए, क्या ऐसी कोई इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जो इलेक्ट्रोलाइज़र पे काम कर रहे हैं? मैंने तो नहीं सुना। उसके लिए आपको मेम्ब्रेन्स चाहिए, स्पेशलिटी मेम्ब्रेन। क्या आपके यहाँ पे पॉलीमर के रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं जो उस मेम्ब्रेन पे काम करें? वो भी मैंने नहीं देखा। कहने का मतलब ये है कि हम अनाउंसमेंट तो बहुत बड़ी-बड़ी कर रहे हैं, सरकार उसमें पैसा भी डिवोट करने को तैयार है, लेकिन उस मिशन को पूरा करने के लिए जो आपको ब्रेन पावर चाहिए, मतलब ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, वो कहाँ है? तो अल्टीमेटली होता यह है कि फिर कंपनियाँ इधर उधर से पूरी दुनिया में घूमती हैं, कंपोनेंट्स खरीद के लाती हैं, यहाँ पे असेंबल करती हैं और फिर कहती हैं ये this is make in India. ये बात हमें समझनी होगी। इसी तरह से जब हम बात कर रहे हैं कि समाज में कंज्यूमर्स का एस्पिरेशन बदल रहा है, आज हम ईवीज की बात कर रहे हैं, कितने इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जहाँ ईवीज की बात हो रही है, हम ड्रोन की बात कर रहे हैं, कहाँ पे ड्रोन्स की बात हो रही है। इवन कंप्यूटर गेम्स और मोबाइल गेम्स अपने आप में बहुत बड़ा बाजार और बिजनेस है। कितने इंस्टीट्यूट्स हैं हिंदुस्तान में जो कंज्यूमर गेमिंग सिखाते हो कि वो सॉफ्टवेयर कैसे डिजाइन किए जाएं।
जहाँ तक कितनी बेरोज़गारी है उसके आंकड़े भी अलग अलग आते रहे हैं, हिंदुस्तान में भी काफ़ी रहे हैं, अमेरिका में जो है अलग अलग एजेंसीज भी करती हैं, कोई कहता है आठ परसेंट है, कोई कहता है पंद्रह परसेंट है, कोई कहता है पच्चीस परसेंट है, अलग अलग आंकड़े आते हैं, उनके मापदंड अलग अलग हैं। अगर हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को या स्टार्टअप इकोसिस्टम को देखते हैं तो उससे कम हो जाते हैं, उसको नहीं देखते हैं तो बढ़ जाते हैं। तो आंकड़े आकलन करना तो एक बड़ा डिफ़िकल्ट काम है क्योंकि कोई भी उसको क्वेश्चन कर सकता है। पर सरकार को मेरे विचार में बजट अब आ रहा है, ये देखना ज़रूरी है कि कुछ उन्होंने नीतियाँ लाए थे, जैसे लेस गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस की, जिसमें उन्होंने काफ़ी हद तक रोज़गार जो गवर्नमेंट से क्षेत्रों में होता है, महकमों में होता है, उसके ऊपर रोक लगा रखी थी। मेरे विचार में करीबन 35% से 60% वैकेंसीज अलग अलग महकमों में, चाहे यूनिवर्सिटीज़ हों, इंडस्ट्री हो, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हों, सब में पड़ी हैं। जो मोदी जी ने दो साल पहले कुछ उस पर कार्रवाई शुरू करी, पर अभी भी उसमें कोई नियुक्तियां नहीं हुई हैं। तो जैसे ही वो थोड़ा रोज़गार बढ़ेगा, थोड़ा रिलीफ लोगों को मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट कभी भी कम करके फंक्शन नहीं कर सकती है। कितनी भी टेक्नोलॉजी आ जाए उसके लिए ह्यूमन रिसोर्स वहाँ पे होना ज़रूरी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ देखना ज़रूरी है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हिंदुस्तान का कम क्यों हो रहा है। जहाँ पे हम जीडीपी का क्षेत्र को डिवाइड करते हैं एग्रीकल्चर के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग में और सर्विसेज में, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ग्रो नहीं कर पा रहा है, उसका कंट्रीब्यूशन भी उतना ही आ रहा है। उसका मेजर कारण ये है कि एक तो जो कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट्स अंतर्राष्ट्रीय मार्केट से आ रहे हैं, वो उनकी प्राइसिंग कम होने की वजह से वो आगे रेवेन्यू नहीं जनरेट कर पा रहा। दूसरा, सरकार की जो कुछ पॉलिसीज़ हैं, जैसे पहले आईडीबीआई क्रिएट किया गया, सिडबी क्रिएट किया गया, बड़े अच्छे रहे साठ सत्तर के दशक में, पर अब वो सारा काम बैंकों को, एनबीएफसीओ को दे दिया गया है। वहाँ से क्रेडिट मिलता नहीं है। अगर आप पुरानी हिस्ट्री है आपकी तो आपको आराम से क्रेडिट मिल जाएगा, साठ गांठ बनी हुई है तो मिल जाएगा, नहीं मिली है तो सरकारी बैंक हो या प्राइवेट बैंक हो, वो पैसा मिलता नहीं है, तो नई नई क्षेत्र में आना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए जो मैन्युफैक्चरिंग है उसके लिए पॉलिसीज़ और उसके अंतर्गत चाहे वो पीएलआई स्कीम्स हो और हो, वो पैसा दिया जाए। तीसरा, जैसे अरुण जी भी कह रहे थे, एग्रीकल्चर क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट है। हिंदुस्तान का करीबन 60 से पैंसठ प्रतिशत जनता लगी हुई है, उसके अंदर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको महकमा दिया जाए, जैम पोर्टल पे उनको इंटीग्रेट किया जाए ताकि उनका सामान बिक सके और ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए। नाबार्ड में देखने में आ रहा है पिछले तीन साल में पैसा जो एलोकेट किया जाता है वो पैसा अनयूटिलाइज्ड रहता है। तो ऐसे जब एलोकेशन की जाती हैं वो अनयूटिलाइज नहीं रहनी चाहिए। उन सरकारी ऑफिसर्स के ऊपर कड़े कदम उठाने चाहिए जो उस पैसे को ठीक ढंग से लगाने के ऊपर नहीं लगते हैं, ताकि वो जब पैसा लगेगा लोगों के अंदर रोज़गार आएगी। क्योंकि आज भी हिंदुस्तान में रोज़गार का मतलब है सरकारी नौकरी।
प्राइवेट जॉब्स जॉब्स ही रहती हैं, रोज़गार नहीं बन पाते हैं, क्योंकि उससे सिक्योरिटी मिलती है, सस्टेनेबिलिटी मिलती है, जो एक प्राइवेट जॉब में सिर्फ आप एफिशिएंट रहें तभी मिल पाती है, अदरवाइज़ नहीं मिल पाती है।
मुझे लगता है मुद्रा लोन में अगर पचास साठ हज़ार का एवरेज लोन आ रहा है जो बांटे गए हैं, तो उस लोन के ऊपर कितने लोगों को रोजगार मिला, ये कहीं मॉनिटरिंग हमसे लगता है कि छूट गई है।
नहीं, उस, उस, उसमें देख देखिए,
आपको, आपको भी लगता है ऐसा कि छूट गई है कि मॉनिटर नहीं हो पा रहा हो?
शरद जी, एक चीज़ मैं कहूँगा, जो ये छः करोड़ और साठ लाख है ना, उसमें जो माइक्रो यूनिट्स हैं वो छः करोड़ हैं, स्मॉल और मीडियम है वो छः लाख है, है ना।
हाँ। हाँ, मैं, मैं सारे एमएसएमईज को मिला के बता रहा हूँ।
तो पर माइक्रो की मैं बात कर रहा था, क्योंकि मीडियम सेक्टर और स्मॉल सेक्टर तो फिर भी अपना थोड़ा ध्यान रख लेते हैं, माइक्रो सेक्टर बहुत बुरी तरह पिट रहे हैं।
जी
तो मेरा ये मानना है कि जो माइक्रो यूनिट है उसको हमें सेपरेट करके देखना पड़ेगा, क्योंकि जैसे आपने कहा ग्यारह करोड़ लोग तो माइक्रो में एम्प्लॉयड हैं, तो स्मॉल और मीडियम में अलग चीज़ है, पर ये सबसे ज़्यादा 97.5% एम्प्लॉयमेंट माइक्रो यूनिट्स में है। वहीं पे आपने बिल्कुल सही कहा, वहाँ पे एवरेज में 1.7 का एम्प्लॉयमेंट है।
जी, दो ले लेते हैं।
अगर एक, अगर एक का भी एम्प्लॉयमेंट और जोड़ देंगे तो 11 करोड़ और आपके जो है बढ़ सकते हैं।
जी
तो इसलिए वो बहुत अहम है, तो इसलिए मैंने वो बात रखी। दूसरी बात ये कि जब डिमांड कम होगी, जो आपने कहा ना कैपेसिटी यूटिलाइजेशन की बात, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन आरबीआई का आंकड़े जो आता है वो संगठित क्षेत्र का आता है, वो दिखा रहा है कि ये करीब सत्तर और पिछहत्तर परसेंट के बीच में घूम रहा है पिछले छः सात साल से। तो वो जब अस्सी पचासी जाएगा तब इन्वेस्टमेंट होगा। इन्वेस्टमेंट हमारा 2012-13 में साढ़े छत्तीस प्रतिशत था, वो गिर के तीस प्रतिशत रह गया। वो बढ़ जाएगा तो वो भी एक फ़ायदा है। तो डिमांड कहाँ से आएगी? जब नीचे के लेवल पे हम जो है इनकम्स देंगे, तो उसमें माइक्रो सेक्टर है, एग्रीकल्चर है, वहाँ पे डिमांड होगी तो वो पूरा का पूरा खर्च होगा।
जी,
अगर अमीर के हाथ में पैसा जाता है तो, तो पाँच परसेंट ही खर्च करता है, पचानवे परसेंट बचा लेता है, तो डिमांड उससे जो कंजम्पशन डिमांड नहीं। इसीलिए कंजम्पशन का शेयर जीडीपी में गिर रहा है। तो एक तो बात ये हो गई। दूसरी टेक्नोलॉजी की बात है। जो टेक्नोलॉजी आ रही है तो हमारा 80 परसेंट इन्वेस्टमेंट संगठित क्षेत्र में जा रहा है और वहाँ पे मैकेनाइजेशन हो रहा है, ऑटोमेशन हो रहा है, और अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तो और भी ज़्यादा जो है घबराहट हो रही है। तो जो कृषि है जैसे मैंने बताया उसमें भी मैकेनाइजेशन हो रहा है, इसलिए वहाँ पे भी काम नहीं पैदा हो रहा। तो ये जो समस्या है वो टेक्नोलॉजी की है, वो हमारे इन्वेस्टमेंट पैटर्न की है और फिर डिमांड की है, जिसके वजह से कि ये रोज़गार पैदा नहीं हो रहा।
नहीं देखिए मेरा मैं मैं एक अलग, देखिए हम बात कर रहे हैं सिम्टम्स की, we are have to look at root cause.
एग्जैक्टली, मैं विजय जी यही बात कहना चाह रहा था जो आप जी।
आप एमएसएमई वालों से मिलके बात करिए, दुकान वालों से मिलके बात करिए, जिसको हम एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं। एक छोटा एंटरप्रेन्योर या दुकानदार, उसका कितना पैसा और कितना टाइम इंस्पेक्टर्स को मैनेज करने में जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरर वो कहता है जितना मैं पचास हज़ार रुपये इसको करप्शन दूंगा, इससे बढ़िया है मैं चाइना का माल ला के बेच लूंगा, मुझे ना इसकी परमिशन लेनी है ना कुछ करना है, मैं अपना माल बेच रहा हूं, मेरा घर चल रहा है, देश में रोजगार हो या ना मुझे क्या लेना देना।
देखिए, एजुकेशन सिस्टम में कोई भी पॉलिसी हो, चाहे नई वाली हो पुराने वाली हो, जब तक हम बच्चे को अवसर नहीं देंगे काम करने का, सीखने, जैसे हमारे कॉलेज में, आईएफ कॉलेज में बच्चों को चाहे अंडर ग्रेजुएट हो, उनको मैंडेटरी है ऑन जॉब ट्रेनिंग लेना।
जी।
आज से 20-30 साल पहले एक बार डिस्कशन मेरा आरसी भार्गव से भी हुआ, मारुति उद्योग वाले, तो जब वो उन्होंने कहा कि जी आजकल इंडस्ट्री रेडी लोग नहीं मिलते हैं, बहुत अच्छी बात है। मैंने आरसी भार्गव जी से पूछा, मैं कहा सर आपने जब ज्वाइन किया था, जब कॉलेज पास करके, तो आपको इंडस्ट्री ने कितने टाइम में असेस किया था?
तब मिलते।
तो उसने कहा तीन साल के बाद मुझे असेस किया गया। आज की डेट में कोई जना नौजवान ज्वाइन करता है किसी भी लेवल पे, अंडर ग्रेजुएट लेवल पे, ट्वेल्थ के बाद या एमबीए करने के, मास्टर्स करने के बाद, उसको 10-15 दिन मैक्सिमम एक महीना दिया जाता है कि भैया अपना रेवेन्यू जनरेट करके दिखाओ। तो आप कैसे समझ सकते हैं कि कोई यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन हर एक इंडस्ट्री के हिसाब से किसी बच्चे को तैयार करेगी? वो एक जनरल तैयार कर सकती है प्लेटफॉर्म, उसके बाद स्पेशलाइजेशन जो है वो स्किल्स के बेस पे होता है, ना कि एक
पर अमन अमन अमन
मे, मेरा मतलब
इंस्टीट्यूशन के बेसिस पे।
अमन एक चीज़ ये है कि जो लोअर लेवल पे ना हमारे स्कूल हैं जो उसमें जैसे चौदह से अठारह साल के बच्चे चालीस प्रतिशत दूसरी जमात की जो पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाते
अमन ये था कि जो जो
सर बात सिंपल है,
वो तो हायर
पर
देखिए
एजुकेशन में आएंगे ही नहीं, है
उसमें यह है ना अमन, जो
मेरा मेरा क्या कहना
ना। तो इसलिए
जितने
है, मेरा
एजुकेशन है वो हमें
साल पढ़ाई हो रही है।
बिल्कुल, देखिए स्कूल के अंदर भी मेरे को याद है जब मैं
लोअर लेवल से स्कूल से शुरू करना पड़ेगा,
नहीं, मेरा कहना दूसरा है।
पढ़ता था तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज की जाती थी कि इलेक्ट्रिक सिखाया जा रहा है, प्लम्बिंग सिखाया जा रहा है, वो ज़्यादा क्यों नहीं किया जाता?
मेरा ये कहना है कि देखिए आपके पास इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज हैं जो जो अमन जी भी कह रहे हैं और आपने भी नहीं, मैं दूसरा
Let there be people who can teach and कर सकते हैं, वो स्किल्स बचपन से उसमें की जाए, ताकि सिर्फ ये नहीं कि अमीर है या गरीब है, कोई भी स्कूल एजुकेशन और टाइम है
तो स्कूल एजुकेशन से शुरू करना पड़ेगा ना।
बात वही आती है ना कि आज की तारीख में
हमारे पास, बारह एक बजे खत्म, दो बजे खत्म हो गया, फिर शाम तक स्कूल का कॉलेज बिल्डिंग प्रीमिसेस है। हिंदुस्तान में क्या है, मैं कोलंबिया बिजनेस स्कूल में पढ़ा, वहां पे क्या था, वही एक बिल्डिंग चार एकड़ की जमीन पे सुबह भी क्लासेस हो रही हैं, दोपहर में भी हो रही है, शाम को भी हो रही है, उसी कैपेसिटी को यूज। यहाँ पे क्या है, आपको यूनिवर्सिटी से कोर्स लेना है तो आपको तीन क्लासरूम के लिए जो सिर्फ तीन घंटे यूज होगा, आपको तीन अलग अलग क्लासरूम दिखाने हैं। क्यों दिखाने हैं? वेस्टेज ऑफ स्पेस है।
मैं वही कह रहा हूं ना अमन जी, देखिए प्रॉब्लम प्रॉब्लम क्या प्रॉब्लम देखिए प्रॉब्लम क्या हो रही है पॉलिसी मेकिंग में, जो सबसे बड़ा डिफेक्ट है हिंदुस्तान में, आपको डिस्कस करना चाहिए एजुकेशन से, मतलब एजुकेशन सेक्रेटरी को एजुकेशन, ना कि वो कमेटियों से, कि भाई ये बताइए कि आपकी चैलेंजेस क्या और आपका सजेशन क्या और कौन सा कानून आपको तंग कर रहा है।
बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज में कॉलेजेस हैं, वो यूज नहीं हो रहे, उनको यूज करें, सरकार यूज करे या वही कॉलेजेस यूज करें।
अगर वहां ये कहें कि यूजीसी का ये गाइडलाइन गलत है, इसको बदलना चाहिए, तो उसको बदलिए। प्रॉब्लम क्या है कि हमने कानून नहीं बदले, दुनिया बदल गई।
जी जी।
ये जो माइंडसेट चैलेंज है ना कि हम लोग अभी भी फॉसिल हैं एक हिसाब से। 47 में कोई कानून बन गया, 80s में बन गया, उसको कानून को बदलने में डर इसलिए लगता है कि कहीं लोग ना कह दें कि यार इसमें कहीं करप्शन तो नहीं है, वेस्टेड। पहली बात, उस आर्काइक आउटडेटेड सिस्टम में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रेंट सीकर हैं। वो इसीलिए सर्वाइव कर रहे हैं क्योंकि वो आउटडेटेड कानून उन लोगों को घटिया सिस्टम बचा रहा है।
बिल्कुल आ,
हम बदल इसलिए नहीं रहे कि उन पुराने लोगों का क्या होगा। तो ये जो कंफ्लिक्ट है between aspiring India and a fossil India, सरकार इसके बीच में ब्रेक नहीं कर पा रही है और पॉलिटिशियन उसमें फंस गए हैं कि मैं पुराने लोगों को रोकूं या नए लोगों को लेके आऊं।
हम्म, बस विजय इस, तो विजय विजय जी विजय जी इसमें यही है, बस मुझे लगता है कि सारे डिस्कशन का हम लोगों का रिजल्ट यही निकला कि जो सरकार ने स्कीम्स चला रखी है, ऐसा तो नहीं है कि सरकार ने कुछ नहीं किया, सरकार ने बहुत सारी पीएलआई का जिक्र किया, बहुत सारे, हाँ मतलब उसको उसको आखिर तक उसका सिरा पकड़ा पकड़े नहीं रहती है।
इफेक्टिव नहीं है ना,
मुझे ऐसा लगता है कि पतंग की डोर छोड़ी और फिर पतंग उड़ के कहीं चली गई, पता नहीं लगी कहाँ चली। अगर वो डोर अपने हाथ में रहे, उसको हम मॉनिटर करें प्रॉपरली, तो मुझे लगता है कि इसका एम्प्लॉयमेंट पर बेहतर रिजल्ट देखने को
तो शरद जी जो आप
पॉसिबल है।
मिल सकता है।
कह रहे हैं तो मतलब जो हमारी बात जो आई उसमें शिक्षा बहुत अहम, जैसे आपने कहा, एक तो वो कि स्किल होगा उससे, दूसरा ये कि जो डिमांड जब होगी तो रोज़गार और बढ़ेगा, तो डिमांड कैसे बढ़ेगी उसके बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है।
बहुत अहम है। बिल्कुल।
खासकर कृषि है, माइक्रो सेक्टर जिसका जिक्र किया गया, तो ये सारी चीज़ें होंगी तो हमारा रोज़गार और तेज़ होगा। और इसमें महिलाओं का बहुत ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि उनमें सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी है।
बिल्कुल।
और जो एजुकेटेड यूथ है जो काम ढूंढ रहा है, बार बार इम्तहान ले रहा है, लेकिन वो उसमें जो पास नहीं हो पा रहा, उसका भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो ये सी एच I का ध्यान रखेंगे तो हम जो हाँ जी हाँ जी हाँ, शुक्रिया।
फंडामेंटल रिफॉर्म्स जरूरी है, माइंडसेट बदलना है सरकार को, तब देश बदलेगा।
तो रोजगार के मुद्दे पर बहस तेज होती जा रही है। ऐसे में सरकार बजट के जरिए कैसी राहत देने जा रही है, इसका पता तो 23 जुलाई को चलेगा, जब वित्त मंत्री मोदी 3.0 का पहला बजट पेश करेंगी। लेकिन Bharat 24 के एक्सपर्ट्स की माने तो कई मोर्चों पर काम करने की जरूरत अभी भी है। हालांकि मोदी सरकार ने कई योजनाएं चलाई है जिससे स्वरोजगार के क्षेत्र में बूम आ सके, इनका असर भी देखने को मिला है। फिलहाल हम अपने एडवाइजर्स की बातों के निष्कर्ष की बात करते हैं। जाते जाते आपको बताते हैं कि बजट एडवाइजर्स के इस शो का लबोलुआब आखिर क्या निकल रहा है। एडवाइजर्स की सलाह है कि एमएसएमई में रोजगार की ढेरों संभावनाएं हैं। एमएसएमई सेक्टर को बढ़ावा दिया जाए, स्किल डेवलपमेंट वर्ल्ड क्लास की हो, कृषि के क्षेत्र में सुधार से बढ़ेंगे रोजगार, माइक्रो सेक्टर्स पर ध्यान देना अनिवार्य है, शिक्षा में सुधार से भी रोजगार बढ़ेंगे, हेल्थ सेक्टर में भी काफी रोजगार है, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना पड़ेगा, मेक इन इंडिया और प्रभावी बनाए, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने की जरूरत है, टूरिज्म सेक्टर में काफी संभावनाएं हैं, स्टार्टअप सेक्टर को बेहतर बनाए, असंगठित क्षेत्र पर ध्यान देना अनिवार्य है, खाली पड़े सरकारी पदों को भरा जाए, कंपनियों को बंद होने से रोका जाए। तो देखना होगा कि वित्त मंत्री क्या सौगात लेकर के आती है। तेईस जुलाई का इंतजार हम सबको करना है।